हेलो गाइस, मैं हूं पप्पू और आज हम आपको सिखाने वाले हैं शैवाल किसे कहा जाता है। तो भाई साहब शैवाल किसे कहा जाता है यही आपको क्लियर होने वाला है। तो यहां पर आप देख पा रहे हैं कि तालाबों, गड्ढों, पुराने घरों की दीवारों, पेड़ों, चट्टानों, कीचड़, नदी, समुद्र, जल आदि में हरे रंग के जमे चिकनी सतह। जी हाँ गाइज, हरे रंग के जमे चिकनी सतह हमारे कहलाते हैं शैवाल। गाइज अगर घरेलू भाषा में देखा जाए यानी साधारण भाषा में कहें तो भाई साहब शैवाल को हम काई कहते हैं। ओके, तो यहां पर आपके सामने क्या है, ये रहा परिभाषा। परिभाषा क्या है कि तालाब, गड्ढों, पुराने घरों की जो हमारे दीवार होती है, पेड़ों, चट्टानों, कीचड़, नमी, नमी नहीं नदी, समुद्र, जल आदि में हरे रंग की जमे चिकनी सतह, फिसलनदार जो सतह होता है ना, वही सतह हमारा कहलाता है शैवाल। भाई साहब आपको यहाँ पर ये चीज पूछा जा सकता है कि शैवाल कहाँ कहाँ होते हैं। तो भाई साहब आपको इजी वे में ये ख्याल रखना है कि जहाँ पर नमी जगह होगा, नमी कहने का मतलब कुछ कुछ पानी का अंश होगा, तो हमारा जो शैवाल है वो कहाँ होता है, जहाँ पर नमी होगा। तो भाई साहब तालाब, गड्ढों, पुराने घर की दीवारों पर जब भी नमी आएगा ना, तो हरे रंग के आपको चिकनी सतह देखने को मिलेगा और वही चिकनी सतह हमारा क्या है, शैवाल है। उम्मीद करता हूं कि शैवाल के बारे में आपको कुछ भी जानकारी आ गया होगा। गाइज यहां पर आप समझिए, गाइज आगे आप आसानी से देख पा रहे हैं कि इनमें भी क्लोरोफिल होता है। आपने सुना होगा कि पत्ती में क्लोरोफिल होता है, लेकिन हमारे जो शैवाल होते हैं ना, उनमें भी क्लोरोफिल होता है। ओके, और गाइज यहां पर आगे क्या है कि इसलिए यह प्रकाश का उपयोग कर भोजन स्वयं बनाते हैं। हमारे जो शैवाल होते हैं वो भोजन खुद बना लेते हैं। खुद बनाने का मतलब है ये कि वो प्रकाश उपयोग कर लेते हैं, इसलिए ये हमारे प्रकाश संश्लेषी हैं, ठीक है। और गाइज ये स्वपोषी हैं। क्यों? क्योंकि ये खुद ब खुद अपना भोजन बना ले रहे हैं। ओके, उम्मीद करता हूं कि मेरी दी हुई जानकारी से आप कुछ ना कुछ जरूर सीखे होंगे। अगर आपको मेरी दी हुई जानकारी से कुछ भी सीख मिल गया हो तो बढ़िया है। गाइज मिलते हैं एक और नए वीडियो के साथ, तब तक के लिए बने रहिए और जुड़े रहिए।